ब्राद तो यू बाइ माइ 11 सेर्कल, विन वन लाग फूर फ्री, डानलोड था आप नौ अकिर क्या है रिटायर्ड आउट का रूल, आएए जानते हैं इस खास रिपोर्ट में बल्लेबास चाहे तो रिटायर्ड आउट होकर मैदान छोड़कर जा सकता है जी हाँ, ये रूल बुक का हिस्सा है बोल्ड और अलबी डल्बुक की तरह ही रिटायर्ड आउट भी डिस्मिसल का एक फॉर्म है जिसमें बल्लेबास बीच इनिंग्स में मैदान छोड़कर जा सकता है लेकिन वापस आने के लिए उस एमपायर और अपोजिशन के कप्तान की अनुमती नहीं होती है कुछ लोग रिटायर्ड आउट को रिटायर्ड हर्ड समझ लेते हैं लेकिन इन दोनों में फर्क है अगर बल्लेबास रिटायर्ड आउट होकर मैदान से बाहर जाता है तो वो दुबारा बल्लेबाजी करने नहीं आ सकता लेकिन रिटार्ड हाट होने पर बल्लेबाज एक बार फिर से अपनी टीम के लिए बल्लेबाजी करने आ सकता है राजिस्तान रॉयल्स के इस वैसले की चर्चा पूरे क्रिकेट जगत में हो रही है अश्विन के रिटार्ड आउट होने पर इयन बिशप ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी बिशप कहते हैं अश्विन का रिटार्ड आउट होना इंट्रेस्टिंग टाक्टिक्स था टीट्विन्टे क्रिकेट ने 21 सदी में हमें फिर से सोचने पर मजबूर कर दिया है अश्विन के रिटार्ड आउट होने को लेकर राजस्थान के कप्तान संजू सैमसन और हेड कोच कुमार संगकारा ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी ये दोनों का कॉम्बनेशन था अश्विन का रिटार्ड आउट होना टीम मैनेजमेंट और अश्विन दोनों का फैसला था मैंने कोच के तौर पर रियान पराक को डुसेन से उपर बैटिंग ना करवा के गलती की थी हमेरा सी को पीछे रोक कर रियान को उपर भेजना चाहिए था अश्विन ने सिच्वेशन अच्छे से हैंडिल की और उन्होंने अपना विकेट रिटार्ड आउट के तौर पर सेक्रिफाइस किया इसके बाद शांदार गेनबाजी भी की संजु सैमसन ने भी मैच के बाद इस फैसले पर रोशनी डालते हुए कहा ये राजस्तान टीम की बात है हम अलग चीज़ें ट्राइ करते रहते हैं हमने सीजन के पहले भी इसकी बात की है हमने सोचा था कि अगर सिचुएशन आती है तो हम ऐसा कर सकते हैं ये टीम का डिसिजन था शायद ये IPL का कोई ऐसा सीजन होगा जब रवीचंदन अश्विन चर्चा में ना आए चाहे बात हो रिटार्ड आउट होनी की या फिर बात हो मनकेटिं की डूल्स का कैसे बहु भी इस्तिमाल किया जाए ये कोई रवीचंदन अश्विन से सीखे मेरे साथ जुड़िये मनाने के लिए क्रिकेट का सबसे बड़ा तयोहाग मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब जानने के लिए हर अपडेट, लाइव अनालेसिस, स्पेशल इड़िव्यूस, डाउनलोड कीजिए, स्पोर्ट्स तकाम